लेकिन कि आपको पराठा गूंदना और बेलना मुश्किल काम लगता है तो चिंता ना करें हम आपके लिए इसका सबसे वड़िया उपाई लेकर आए हैं भरोसा रखें आलू के पराठे की ये रेसिपी बहुत ही सरल और बहुत ही अमेजिंग है यकीन मानिए ये पराठे पा नम होने तक कुक कर लिजे फिर इसको ठड़ना कीजिए और आलू के चिल के चिल लिजे फिर इसे अच्छी तरह से मेशर से मेश कर लिजे अब इसमें हम लाल मिर्च सूखी और कुटी हुई गरा मसाला पाउडर सौफ पाउडर मुना हुआ जीरा पाउडर और चाट मसाला पाउडर एक टी स्पून साधा नमक स्वादा नुसार और थोड़ा सा सेंदा नमक एट करेंगे और साथ ही में हम इसमें एक टेवल स्पून हरी मेर्च अधरक और लहसुन तीनों चीजों को कूट कर डालेंगे एक प्यास बारिक चॉप करके डालेंगे और बहुत सारा हला ध तरह के से फेंट लेना है देखिया इस तरह से जब यह तरल बन जाए तब इसमें हम आप टी स्पून बेकिंग पाउडर डालेंगे नमक स्वादानुसार नमक मैंने इसमें पहले डाल चुकी हूँ तो यहां पर नमक थोड़ा घ्यान से डालिएगा पानी के टेस्ट के हिस एक चमीर तीस्पून इसमें हम डालेंगे येश्ट खमीर तो वन इन हाफ टी स्पून मैंने इसमें खमीर डाल दिया और खमीर डालकर इसे ज्यादा नहीं बोलना होता है बस हलका साम इसे चला लेंगे और अब इसे कवर करके हम 10 मिनिट के लिए रख देंगे गरमी फान प अब इसे तब तक फेटें जब तक ये चिकना तरल मिक्ष्चर ना बन जाए इसे अच्छे तरह से फेट लेने के बाद इसे हम कवर करके एक घंटे के लिए गरम जवापर रख देंगे जिसे अच्छे से फूल जाएगा अब यहाँ पर घोल को रखे हुए पूरा एक घंटा कवर हो गया है और यह अच्छे तरह से फूल गया है अब देख पार होंगे यह देखिए अच्छी तरह से फूल रहा है अब इसमें हम डालेंगे बारिक चौप क्या वारा धनिया और इस अच्छे से मिक्स कर देते हैं अब हम आलू के पराठे को पकाने के प्रोसेस में चलते हैं तो गेस को चालू कीजिए और इस पर एक नॉन इस्टिक तवार रख कर गरम करें और इसकी सता पर खाना पकाने वाला तेल, मक्खन या फिर घी डालें में या पर इसमें एक चमच मक्खन डालूंगे और इसे तव पराठे को एक लीड से कवर करें और दो से तीन मिनिट तक इसे निचली सता से पकाएं जब निचली सता इसकी अच्छी तरह से पक जाएगी और उपर की जो भाग है हिस्सा है ये सूख जाएगा तब पेन के ढखकन को हम हटाएंगे और इसे पलट लेंगे और इसी तरह से दूसरी तरब भी इसे पकाएंगे पराठे को पलटने से पहले पेन में थोड़ा सा मकन डाल दीजे जिससे इसका दूसरा हिस्सा भी अच्छी तरह से पक पाएदा और जब पराठा दोनों साइट से अच्छी तरह से सिख जाए पलेट पर निकाल लेंगे और इसी तरह से बागी के पराठे भी बना कर त्यार करेंगे अब अपने इस तेश्टी और मज़ेदार आलू के पराठे को हम दही अचार के साथ या फिर टमाटर की चटनी के साथ गर्मा गर्म सरू करेंगे और इसका मज़ा उठाएंगे देखिए कितने गर्मा गर्मा और नरम पराठे बनकर त्यार हुएं एकदम मुँ में घुलने वाला है उत्सवाद इतना कि आप इसे हमेशा बनाना चाहेंगे तो इसे बनाईए और इंजॉइ किजिए और मुझे कमेंट करके बताईएगा कि आपको आलू के ये पराठे कैसे लगे वीडियो अच्छे लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक केज़ेगा ज्यादा ज्यादा फैमिली फ्रेंड्स में शेर केज़ेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेगा